ठीक है तो हम पढ़ रहे हैं Body Fluids and Circulation अभी हमने पढ़ाता last चुथा नास सेशन में हमने पढ़ा था कि body fluid में open और close circulatory system जो है वो उसमें क्या रहता है और वो कैसे होते हैं तो open circulation में मैंने आपको पताया था कि sinuses में flow होता है जिबकि close circulation में जो है मैंने आपको पताया था कि there is a system in which blood flows into the tube-like structures called vessels तो तो close circulation में क्या होता है कि जो blood रहता है उसका flow जो है हमने देखा था कि close structure में होता है जैसे कि एक जो है main जो artery रहती है वो एक बड़ी artery रहती है बड़ी branch में से निकलती है उसको कहते है जो एक contractile organ जो की contract कर सकता है उसमें से निकलती है उसको कहा गया है heart उस और्गन को कहा गया है heart ठीक है तो वो उसमें से जो है एक बड़ी artery निकलती है जिसको aortic arc कहते है फिर जो branches रहती है उसको artery कहते है फिर artery जो है different organs में small branches देती है उनको कहते है arterioles और artery जो है further very very small branches बनाती है और उनको हम कहते हैं capillaries ठीक है यह हमने पढ़ा था close circulation में वहीं जो veins होती है capillaries जो further है वो small branches जिसको कहते है venules उसमें convert होती है फिर वो बनाती है venules venules जो है वो बनाती है venules और venules जो है further 2 और 3 branches बनाती है बड़ी ठीक है venules जो है further एक बड़ी branch बनाती है जिसको हम कहते है venakava ठीक है these are veins and these are venules okay venules अब कैसा है कि यह वापिस क्यों मैं आपको समझा रहे हैं structure क्योंकि अब जो हम पढ़ने वाले हैं जो close circulation रहता है उसमें जो vessels रहती है blood vessels वो हम पढ़ने वाले हैं ठीक है तो today's topic is blood vessels कि यह blood vessel किस type की रहती है क्या structure इनका रहता है क्या specialty रहती है इनकी और क्या काम रहता है ठीक है close circulation का जो है कल मैंने आपको बिताया था last session में कि close circulation के क्या फायदे है कि जो blood pressure रहता है वो regulate रहता है और जो blood supply रहती है वो भी controlled रहती है इसमें ठीक है और efficient blood supply होती है efficient blood supply कैसे होती है कि जो arteries रहती है arteries में जो capillary रहती है capillary के पहले जो है pre-capillary जो है उसमें sphincters रहती है pre-capillary sphincters तो pre-capillary sphincters का क्या काम रहता है कि वो किसी भी organ में किसी भी organ में कितनी supply जानी चाहिए उसको maintain करती है क्या होता है कि कुछ कुछ तो thorough channels होते हैं जैसे कि ये ठीक है और कुछ जो branches रहती है तो इसमें क्या हो रहा है कि कुछ चैनल्स चोड़ा है वो अलग है और ये जो मैं white chalk से दर्शाना चाहरी है वो है in sphincters ठीक है these are sphincters pre-capillary sphincters तो ये जो pre-capillary sphincter रहता है इसका क्या काम रहता है कि organs में जो capillary की blood supply रहती है उसमें कुछ supply तो thorough through fair channels के द्वारा होती है through fair channels मतला कि वो channels वो supply जिसमें हमेशा blood बना रहता है लेकिन कुछ channels जो रहते हैं कुछ walls कुछ capillary जो रहती हैं उसमें pre-capillary sphincter होती है अब ये pre-capillary sphincter क्या है तो pre-capillary sphincter जो है muscular structure रहता है capillary के पहले capillary के division होने से पहले artery में और वहाँ पे एक ऐसा muscle का sphincter रहता है जो की close रहता है जब organ को supply नहीं चाहिए तब वो close रहता है लेकिन जब उस organ को ज़्यादा supply चाहिए तो उस organ में supply बनने लगती है और वो जो pre-capillary sphincter रहते हैं वो भी open हो जाते हैं और वो फिर उस organ में ज्यादा supply पहुशने लगती ठीक है इसका जो application है वो मैं आपको आपको बताऊंगे कि क्या वहाँ पे क्या work करता है ये pre-capillary sphincter तो इसका जो function है वो क्यों important है वो मैं आपको बताऊंगे ठीक है फिलहाल हम पढ़ रहे हैं blood vessels तो इसमें दो जो vessels हैं वो हैं arteries और veins तो हमारी body में जो दो main vessels होती वो होती है arteries और veins ठीक है arteries और veins के बारे में ज्यादा तर जो आपने books में पढ़ा है अभी तक छूटी classes में उसमें सिर्फ आपको इतना बताऊंगा कि आर्ट्री में जो है वो red color का bright color का bright red color का oxygenated blood रहता है अशुद्धरत pure blood veins में जो है de oxygenated blood रहता है अशुद्धरत और foul blood ठीक है यह हमने बहुत एकदम superficial level पे small classes में पढ़ा था लेकिन अब जो है arteries और veins का थोड़ा सा detail हम पढ़ेंगे कि arteries का structure कैसा होता है veins का structure कैसा होता है arteries का काम क्या होता है veins का क्या काम होता है दोनों में क्या differences है यह सारे topics जो है यह सारे points में आपको बताऊंगे ठीक है तो सबसे पहले हम लेते हैं artery ठीक है artery का structure में आपको बनाती हूँ artery जो है उसमें तीन structure तीन पार्ट में डिवाइड किया है ट्यूनी का external first is tunica external external मतलब की बाहर की तरफ तो जो layer बाहर की तरफ होगी उसको कहेंगे tunica external tunica media ठीक है जो layer बीच में होगी उसको कहेंगे tunica media तो यहां से मैं आपको सबसे पहले ट्यूनिका इंटरना के बारे में बताती हूं अंदर से स्टाइब करते हैं अंदर से बाहर की तरफ ठीक है यह जो है किसी भी आटरी का ठीक है यह किसी भी आटरी का जो है यदि हम क्रॉस सेक्शन करेंगे ट्रांस्वर सेक्शन तो कैसा स्ट्रक्चर देखेगा ठीक है यहां से यदि हमने काटा आटरी को तो हमें कैसा स्ट्रक्चर देखेगा इससे सामने देखने पर ठीक है तो इसस सबसे पहले अईनिका इन्टना